दोस्तों मैंने जोहतिश की स्थम में आपको चारों के विशाएं बताये था अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारा भाव की बारा राशी होती है किस-किस भाव में कौन-कौन सी राशी होती है दोस्तों वेदिक जोहतिश का जनम हमारे वेदों से हुआ है और वेदों में जोहतिश का एक स्थान छटा इस्थान आखों का है चोकि जोहतिश के द्वारा वेदों का जनम हुआ था जोहतिश से हम यह अनुमान लगाते थे किस चनम में क्या होने वाला है उससे हम जोतिश के बारे में लिखते थे और इस ये एक तरह से आँख है आँख माधशन देती है विक्ति का तो हमारे जोतिश के हमसा जो इस्थिटी बताई गई है वो जोतिश को वेदो की छट एसाल बताई गया है तो देखो मैं भाब के बारे बताना चाहता हूँ इसके बारा भाब होते हैं एक से लेके बारा तक एक तो ती चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा ये इनके पक्के भाब होते हैं ये पक्के भाब होते हैं ये बहला भाब सूर्या का है दूसरा भाब गुरु का है और तीसा भाब मंगल का है चोता भाब चंद्रमा का है और पांचमा भाब गुरु का है छटा भाब शनी का है और सातमा भाब गुरु और शुक्र का है इसमें दोस्तों ये पती पत्नी का इस्थान होता है अब लड़के के कुंडली में हम शुक्र को मानते हैं और लड़के के कुंडली में गुरु को मानते हैं ये इसमें भी कई भ्रहांतिया हैं जो कि सब्तम इस्थान पति-पत्रिका होता है तब मेरा अपना मानना है कि इन दोनों ग्रहों का महत दोनों पे बराबर संकेत करता है दोनों गरहों को सही होना एक अच्छे जीवन के लिए अन्वारिया है। इसमें किंतों प्रंतों में नापढ़े हैं, यह दि किसी का गरह ब्रस्मत्ती खराब है और शुकर कितना भी अच्छा हो, उसका जीवन अच्छा नहीं होगा। और किसी का ब्रस्पती करें कितना भी अच्छा हो और उसका शुक्र खळाओ तो उसका भी जीवन अच्छा नहीं होगा। तो इसमें कंट्रोमस्य में ना पड़ें, दोनों करहों के बारे में चेर्चा करने के बार किसी को कुलने के बारे माता है। और आठ मा इस्थान शेनी का पका इस्थान होता है, और नौ मा इस्थान गुरू का पका इस्थान होता है, दस मा बूत का पका इस्थान होता है, ग्यार मा गुरू का पका होता है, अब बार मा शेनी का पका होता है। दोस्तों इसके बारे में एक पुराना लेख है कार को भावनाशे है यदि वही गरह है जिस इस्थान का वो कारक है उसी इस्थान पर पुने बेंट जाता है तो वहां का वो नुकसान करता है हम इस बातों पर धान नहीं देते हैं इस बात पर धान ही नहीं देते हैं हम सोचते कि सूर्य लगने बैठा है तब बहुत अच्छा है जब कि लगन का बैठा हुआ सूर्य अच्छा नहीं होता क्योंकि सूर्य लगन का सूर्य पक्का घर है और ब्रस्पति दूसरे इस्थाने बैठा होता हम करते हैं बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है बहुत अच्छी बा अब मैं आपको गरह के मारे बताने चाहता हू दोस्तों, आप सब जानते ही होंगे, नंबर एक सूर्य गरह, नंबर दो चंद्रे गरह, नंबर तीन मंगल गरह, नंबर चार चंद्रवा, नंबर पार गुरू, नमबर 6 बुथ और नमबर 7 शुक्र और नमबर 8 बंगल और नमबर 9 ब्रशपति और नमबर 10 शणी और नमबर 11 भी शणी हैं और नमबर 12 ब्रसपति ईंए तोस्तों ये जो नो के नो ग्रहें इन बारा राशों में बैठते हैं सूरिय और चंद्रमा को छोड़के सब के दो दो राशी होती है अगर हमारे साथ ग्रहें पांच ग्रहों के दो दो राशी हो गई पांद उनी दस और दो गो तो इस तरह से बारा राशी बन जाती है कई मारे लोग पूछत या जो दूसरी राशिय होती है वो उसे एक्ट्िवेट करती है. हर राशी दो-दो हती है, आजो कार्य करती है पीछे कार्य करती है. इन बातों को मैंने विस्धार से समझा दिया और बता दी आपको कि हमारे 12 के 12 भाभ जो हमारे जोतिश के स्थम्भे हैं वो यह हैं दोस्तों मैं आपसे आशा करूँगा नवेदर करूँगा कि आप मेरी इस वीडियो को देखें और सब्क्राइब करें और आगे पहुंचने का प्रयास करें और इन बारिकियों से इन ग्यानों को प्राप्ट करने का प्रियास करें